भाई साहब, Yamini Singh ने तो Kajal Raghwani का हालत खराब कर दिया यार, सच में। मतलब Kajal Raghwani ने कहा था कि Khesari Lal Yadav बहुत सारी लड़कियों को बदलते रहते हैं, बहुत सारी लड़कियों से चक्कर चलाते रहते हैं, बहुत सारी लड़कियों को गर्लफ्रेंड बनाते हैं और छोड़ देते हैं। मेरे बाद Yamini Singh को गर्लफ्रेंड बनाया और Yamini Singh थोड़े ही दिन में ज़िंदगी में आई और गायब भी हो गई, चली भी गई। यही सवाल Yamini Singh से इंटरव्यू लेने वाले ने कर दिया। भाई साहब, Yamini Singh ने कहा कि Kajal Raghwani जी, मैं आपके ऊपर मानहानि का दावा ठोक सकती हूँ। खेसारी जी ने मेरा हमेशा रिस्पेक्ट किया है, इज्जत किया है। खेसारी जी ने कभी मुझे आज तक गलत तरीके से टच तक नहीं किया है। वो बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं मेरी, और आप ऐसा कैसे इल्जाम लगा सकती हो Kajal Raghwani? मतलब हम तो डूबे सनम, साथ में तुम्हें भी ले डूबे। एक औरत होकर औरत की दुश्मन बनती हो। एक औरत के साथ उधर तुमने दुश्मनी कर ली, एक मेरे साथ तुम गलत करने की कोशिश कर रही हो जिसके साथ मेरा कोई चक्कर नहीं है। तुम मेरे ऊपर लांछन लगा रही हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए Kajal Raghwani, तुम मेरे ऊपर लांछन लगा रही हो। जब तक Khesari Lal Yadav तुम्हारे साथ थे तब तक अच्छे थे, अलग हुए तो खराब हो गए। और अलग होने के बाद में भी Kajal Raghwani, जब मैं लंदन में थी, खेसारी जी के साथ शूटिंग कर रही थी ना, तब वैसे तो तुम कभी मुझे मैसेजेस नहीं करती थी, कॉल नहीं करती थी, लेकिन जब मैं लंदन में थी तब तुम लगातार मुझे मैसेज करती ही रहती थी। और तुमने वीडियो कॉल भी किया था और मेरे से बात करने के लिए नहीं, Khesari Lal Yadav से। बताओ, उस टाइम तो तुम लोग रिलेशन में भी नहीं थे, फिर क्यों जान दे रही थी, क्यों बार-बार कॉल कर रही थी? इधर ये कहती हो कि मंच पर मेरा नाम ले लेता है, हम लोग रिलेशन में नहीं हैं बहुत पहले से, तो Khesari Lal Yadav से रिलेशन टूट चुका था, उसके बाद कोई और भी जिंदगी में आया था, यानी कि कोई और बॉयफ्रेंड रह चुका था, और वो बॉयफ्रेंड के साथ भी उस टाइम में Kajal Raghwani की समस्या चल रही थी, और उसी समस्या को लेकर Kajal Raghwani Yamini Singh को कॉल करती थी और वीडियो कॉल करके Yamini Singh से बात नहीं की, बल्कि Kajal Raghwani ने Khesari Lal Yadav से बात किया और काफी देर तक जो है वो Khesari Lal Yadav से Kajal Raghwani बात करती रही। रिलेशन था नहीं, अलग हो चुके थे, जिंदगी में कोई और था, तब भी Khesari Lal Yadav को क्यों कॉल करके बात कर रही थी बार बार? इतना ही नहीं, तुम्हारा प्यार है कि बुखार, पहले Khesari Lal Yadav से था, वो टूट गया, उसके बाद फिर हो गया, वो टूट गया, उसके बाद फिर हो गया। ये बार बार कैसे हो जाता है? एक ही गलती बार बार क्यों दोहराती हो?
ये कैसा बुखार है कि बार बार होता ही रहता है? अगर इतना ही सच्चा प्यार होता है तो किसी को तुरंत एक से छूटना और दूसरे से हो जाना, ये भला कैसे हो सकता है? Yamini Singh ने एक बात पर बार बार जोर दिया है, इसका हम क्या मतलब समझें कि तुम एक ही गलती बार बार कैसे कर सकती हो, एक ही गलती बार बार कैसे कर सकती हो? मेरे मन में एक सवाल उठा, एक ही गलती मतलब क्या? एक से प्यार करके ब्रेकअप हो जाए और दूसरे से प्यार करें, क्या इसको गलती कहेंगे? ये गलती तो नहीं कहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आदमी जाकर के तो रुकेगा। तो क्या Yamini Singh ये कहना चाह रही थी कि एक शादीशुदा मर्द से तुमने प्यार किया और फिर से तुमने दोबारा शादीशुदा मर्द से ही प्यार कैसे कर लिया? कहीं ये तो नहीं कहना था Yamini Singh का, क्योंकि इस बात पर वो बहुत ज्यादा जोर दे रही थी, लेकिन लेकिन वो खुल के नहीं कह रही थी। Kajal Raghwani को कहा कि तुम्हारा ब्रेकअप हो चुका था, फिर भी तुम बहुत ज्यादा खुश थी। उसके बाद अगले रिलेशन में आई, वहां भी टूट गया, फिर अगले रिलेशन में आई। देखिए यहां पर Yamini Singh ने रिपीट किया है कि एक रिलेशन टूट गया, फिर दूसरा वो भी टूट गया, फिर अगला। ये प्यार है या बुखार? Yamini Singh ने कहा है कि अगर तुम्हें मेरे से बात करना है ना Kajal Raghwani, तो मुझे सीधा कॉल करो, तुमको लास्ट वार्निंग दे रही हूं, मेरे से मत उलझना, मेरे से उलझना मत, और मेरे से सीधा मेरा पता लो और मेरे घर पे आओ और बैठकर मेरे सामने बात करो, मैं तुझे वार्निंग दे रही हूं, लास्ट वार्निंग। Yamini Singh के बात से यह तो पता चलता है कि Kajal Raghwani ने बहुत कुछ Khesari Lal Yadav के बारे में झूठ जो है वो बोल दिया है, क्योंकि एक झूठ तो सामने है। Yamini Singh ने क्लियर कर दिया है कि वो झूठ बोली है, Khesari Lal Yadav से मेरा कभी रिलेशन रहा ही नहीं था। हाँ, मैं अगर Khesari Lal Yadav की गर्लफ्रेंड होती तो मैं इतनी बेकार तो नहीं हूं कि छह महीना में ही रिलेशन खत्म हो जाएगा, मैं ऐसे तो नहीं हूं। हाँ, Khesari Lal Yadav जी मेरी बहुत इज्जत करते थे, मैं कभी उनकी गर्लफ्रेंड नहीं रही हूं। और अगर मैं Khesari Lal Yadav की गर्लफ्रेंड रहती तो क्या Khesari Lal Yadav को वीडियो कॉल पे Khesari Lal Yadav के एक्स से बात करने देती मेरे ही फोन से? यानी कि Kajal Raghwani ने Yamini Singh के फोन पे वीडियो कॉल किया और Khesari Lal Yadav से बात किया लंबे टाइम तक। सोचिए, अगर Khesari Lal Yadav के साथ Yamini Singh का रिलेशन रहता तो ये सच बात है कि Kajal Raghwani से Yamini Singh कभी भी बात नहीं करवाती Khesari Lal Yadav जी का। और हाँ, Kajal Raghwani भी Yamini Singh से ये हिम्मत नहीं कर पाती कि वो कहती कि तुम अपने बॉयफ्रेंड से मेरी बात कराओ, वीडियो कॉल पे मैं बात करूंगी। इतनी हिम्मत तो Kajal Raghwani में नहीं होती। तो Kajal Raghwani ने यहां पर जानबूझकर झूठा बयान दिया है, ये Yamini Singh का कहना है खुलेआम। यानी कि Kajal Raghwani ने बहुत सारा झूठ बोला है। अगर एक झूठ पकड़ा गया है तो इसका मतलब और भी कई सारा झूठ Kajal Raghwani ने बोला होगा Khesari Lal Yadav जी को लेकर। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कहिए। मैंने बस छोटा सा वीडियो बनाया है क्योंकि मैं गांव में हूं, नेटवर्क की बहुत समस्या है, वीडियो अपलोड करने में बहुत परेशानी होती है, इसलिए वीडियो कम बन पा रहे हैं। हाँ, लेकिन मैं कल यहां पर वाईफाई लगवाने वाला हूं, वायरलेस वाला, उसके बाद शायद मेरी समस्या ठीक हो जाए। खैर, अपडेट था, मैं Mahesh Pandey, आप लोग देख रहे थे Bhojiwood entertainment. Love you all.